नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों एक बहुत अच्छी अपडेट आ रही है RBI की तरफ से। जैसा कि आज आपको बताया गया था कि मार्केट यहाँ पे देखेगा इम्पैक्ट करेगा, यहाँ पे नीचे जाएगा, गैप डाउन ओपन होगा, क्योंकि यहाँ पे जो अमेरिका का डेटा आया था, जो ईद की छुट्टी थी, इसके कारण इम्पैक्ट नहीं पड़ पाया था। और फिर आपको 9:15 से 9:20, 25, 30 मिनट तक देखिएगा आपको एक शॉर्ट कवरिंग भी देखने को मिली थी जो आपको बताई गई थी। तो अब बात करते हैं कि आगे के कौन से ऐसे इवेंट हैं, कौन सी ऐसी न्यूज़ हैं जो निफ्टी बैंक को ड्राइव करेंगी। तो सबसे पहली देखिएगा अपडेट आ रही है MONDAY के लिए 24 मिनट पहले, और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ इसलिए है क्योंकि 40-50 साल, जितने साल आप कह सकते हो उतने साल का Record टूट चुका है। क्योंकि इस बार देखिएगा जब भी यहाँ से देखिएगा हमारी करेंसी कमज़ोर होगी या फिर समथिंग कुछ भी होगा, तो आप ये कह सकोगे, ये डेट आपको याद रखनी होगी कि जो आज की डेट है 12 अप्रैल 2024, कि आपको इस दिन इंडिया के फॉरेक्स में अपना ऑल टाइम, मतलब अब तक सारे Record, यानी कि जो Record टच ही नहीं हुआ आज तक, वो भी ब्रीच हो गया है और ये पहुंच चुका है 648 बिलियन डॉलर। पहले तो कितना था 645.46 बिलियन डॉलर, और वो सारे Record टूट गए जब 3 बिलियन डॉलर के आसपास का डेटा फॉरेक्स बढ़कर आया है। और इस पर्टिकुलर टाइम पे अगर आप देखेंगे तो डॉलर में भी कितना जंप आया और कितनी अनसर्टेनिटी मार्केट में देखने को मिल रही है। कमोडिटी के प्राइसेस कंटिन्यू अप हो रहे हैं और आपको पता है जियोपॉलिटिकल टेंशन भी बनी हुई है, बट स्टिल अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो डेटा है वो बढ़कर आ रहा है। तो ये बहुत ही एक देखिएगा, एक बहुत ही देखिएगा प्लस पॉइंट है इंडियन stock market के लिए, RBI के लिए, बैंकिंग सेक्टर के लिए कि फॉरेक्स हमारे लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं, जिस कारण से हमारी करेंसी को एटलीस्ट एक सपोर्ट मिलता रहेगा। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे डेटा आ चुका है और यहाँ पे अगर आप चेकआउट करेंगे तो Record हाई बनाया, यानी कि अब तक का Record बना दिया है। ये Record पहले आपको पता ही है कि सितंबर 2021 में आपको देखने को मिला था और वो Record देखिएगा 645 बिलियन देखिएगा डॉलर के आसपास का था। और आप जान भी सकते हैं कि ये कितना इंपॉर्टेंट होता है कि इतनी तेज़ी से हमने अपने फॉरेक्स को लगातार वर्क करते हुए इतना इनफ्लो देखने को मिला है लगातार। देखिएगा ये आप देख सकते हैं कि अगर 2 हफ्ते की बात करें तो 6 बिलियन डॉलर के आसपास का फॉरेक्स अप हुआ है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। और आप देख सकते हैं एफसी अकाउंट में भी एक अच्छा इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है लगातार। उसमें देखिएगा आप चेकआउट कर सकते हैं कि कंटिन्यूअसली जो एफसीए अकाउंट होता है, जो सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है, कंपोनेंट होता है हमारे फॉरेक्स का, वो लगातार अप ट्रेंड में लगातार अच्छा बिहेव कर रहा है, जो कि प्लस पॉइंट है पूरे के पूरे बैंक्स के लिए। अगर देखिएगा हमारे फॉरेक्स अप होते रहेंगे तो बैंकों के भी प्रॉफिट, बैंकों की बैलेंस शीट भी बहुत अच्छी तरीके से मजबूत होगी, क्योंकि ट्रांसलेशन प्राइस का भी काफ़ी अच्छा इनकम बैंक जनरेट करते हैं। अब आगे बात करेंगे तो आप देख सकते हैं the reserve increase by 2.98 billion और सर्ज देखिएगा हो चुके हैं यहाँ से 645 से लेकर देखिएगा अब हो चुके हैं 648 के आसपास आ चुके हैं। एफसी अकाउंट में भी देखिएगा काफ़ी अच्छा इंक्रीमेंट देखने को मिला है, लेकिन एफसी अकाउंट में देखिएगा बिलियन डॉलर का इंक्रीमेंट देखने को नहीं मिला है, क्योंकि हमारी करेंसी ने इतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया है लास्ट कुछ वीक से। लेकिन ये पैसा कहाँ से आया, ये अपट्रेंड कहाँ से आया, ये फॉरेक्स कहाँ से बढ़े, इसका जवाब भी आपको मिलना चाहिए। तो इसका जवाब है आपके पास ये जो गोल्ड अपने रोज ऑल टाइम हाई लगा रहा है, back to back, back to back, back to back. तो गोल्ड के देखिएगा जो हमारे पास रिजर्व हैं वो बढ़ चुके हैं, जो आप सुनते होगे मिलियन में ही बढ़ते थे, वो 2.4 बिलियन से बढ़े हैं। कितना? 2.4 बिलियन से। क्योंकि सोने में तो इस समय आप समझते ही हो कि आग लगी हुई है कि तुरंत देखिएगा लगातार all time high, all time high, all time high देखने को मिल रहा है। और आपको पता है सोने के अलावा देखने को मिलते हैं पेपर गोल्ड जिसे कहते हैं SDR, वो भी 24 मिलियन से देखिएगा अप हो चुके हैं, जो कि हमारे रिजर्व का ही पार्ट है। तो सोना मेन कंपोनेंट है इस बार की तेजी का, इस फॉरेक्स की तेजी का, इस ऑल टाइम हाई का, जो कि देखेगा अगले हफ्ते निफ्टी बैंक के लिए one of the positive factor है। फिर अगर आप देखेंगे तो इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है आईएमएफ में पोजीशन। तो सोने के रिजर्व हमारे पास क्योंकि काफी ज्यादा हैं और उनमें देखिएगा प्राइस अप हुए हैं, रिजर्व बढ़े हैं, 2.4 बिलियन डॉलर से बढ़े हैं, इसलिए हमारी पोजीशन भी 9 मिलियन डॉलर से आईएमएफ में भी बढ़ गई है, जो कि एक पॉजिटिव फैक्टर है। तो आप देख सकते हैं कि पूरी तरीके से निफ्टी बैंक के लिए मंडे के लिए बहुत अच्छी अपडेट है। फोकस करिएगा। राम राम।